हलो फ्रेंट्स वेलकम तू देविंपिजेस अकाइडमी आई होप अपस भी अच्छे होंगे पढ़ाय कर रहे होंगे घरकर सेफ होंगे देखिया आज की इस लिसन में हम लोग सोल्ब करेंगे से सी सीजिएल पीटी दो हेज़र बीज के कोश्चनस को ठेक सीजिएल पीटी d Googs का मतलब यहे है कि से सी आज सी चीजिएल दो जार उनीज का एक्जाम जो है वह कंडक्थ हुआ था आपका दो हेजर बीज में और यह जो एक्जाम चला था वह चला था अपका तो आप अगर प्रिवेस लेसंस को देखना चाहते हैं तो आप हुमारा यूटुब चैनल देंप स्काइज में उसके प्लेलिस सेक्षन में वहाँ पर आपको मिलेगा एससी सीजियल पीटी दोजर बीज इंगलिस कोस्टन का सॉलुशन ठीक है तो आपको इस प्लेलिस्ट में बाकी सारे जो लेसंस हैं सॉलुशन डिटेल में आपक अब लोगों ने किया हैं सेंस में आपका त्रीछ ओ में सारे सेक्षासे में और 208 में iss कोस्ट gentleman के कूंड कि आपका आप्रिल और मै मंत में यूद्च प्रीज का एक्जांब होने वाला है तो इसके लिए जो हम लोग हम लोग बिद्स के कोस्टन संहां यहाँ पर solution कर रहे हैं उनका पूरा detail में year wise करके भी और shift wise जैसे जैसे जो exam conduct हुआ है ठीक है तो इसके just बात यानि कि आज हम लोग second shift कर लेंगे और कल हम लोग third shift करेंगे इसका वाद हम लोग करेंगे CHSL का ठीक है तो CGL वो खतम हो जाएगा playlist आपका separate बना हुआ है सब चीज का अबी पॉब्लिकेशन बुक स्वोलीशन 2016 एंबी बुक स्वोलीशन 2019 एंबी बुक स्वोलीशन 2018 फिर आपका से सब्सक्राइब यह सारे सेपरेट प्लेलिस्ट है आप चाहें तो उन्हें फॉलो कर सकते हैं प्रिवेश इर प्रेश्ट के लिए चलिए तो हम लोग सॉलीशन कर सब्सक्राइब इस चीज को रोग देना समावत करना तो राइद आंसर आपका है यानिकी नफरत करना तो देखे यहां पर चार उप्षेंस हैं आपको यहां पर अर्थ बता दिए और यह चार उप्षेंस आपके लिए इंपॉटेंट है क्योंकि एसे से क्या करता है कि आप आपके सामने question one करा सकते हैं अगले सिप्ट में फिर अगले एकजाम में ठीक है इसलिए जो है आपके लिए हर एक word important हो जाता और जो भी वह आपके है हम उसका यहां पर अर्थ आपको बता देते हैं ठीक है तो आप हर एक वोट पर ध्यान दीजिए अगर कहीं पर कुछ समझ मनाए तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा ठीक है तो यहां पर देखिए आपको इस तरह के अगर डिली एंटोनीम सेनोनीम जितने भी इ प्रियोप कोष्ट पीडियाप के फॉर्म में दिया जा रहा है देखिए अप सभी जानते हैं उससे आप सभी जानते होंगे उस बुक को कितना इंग्लिस के कॉश्चन दिये गया है एक जगा उसमें से जितने भी इंपोर्टेंट सिरोनीम इंटोनीम या फिर हम लोग संट को पीडियोफ फॉर्म में दिया रहा है तो आप हमारे टेलग्राम चैनल जॉइन करिए डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है आप वहां से जाकर इसे डाउनलोड करिए इस लेशन का यानि कि जो हम लोग लोग लेशन कर रहे हैं सॉलूशन उसका भी पीडियोफ हमारे टेल मिन्स यह जो वोच होते हैं अक्जुलरी के बाद दो भर्ब्स आएंगे ठीक अगर मालें कि आपके पास दो भर्ब्स आएंगे तो एक वर्ब आपको यानि कि जो पहला भर्ब है उसे बेस फॉर्स फॉर्म में और जो दूसरा भर्ब है इसे हम लोग बोलते हैं नन कॉंज और यजो है मेसा इस मोजाल केवाद दूसरा वहां बर्बाएगा वह अपने भर्ब के ं में होता है सफ़र्ट फॉर्म में हाँ पर होगा ठीक है तो यहां पर संद के जगा हम यहांपर संद के जगा जो है हम सेंद का उसका यूस करेंगे तो एर हो जाएगा आपका d मे सेंड के जगह जो है आप क्या यूज करें सेंड का वीश मस्ट गेट इस पोस्ट सेंड एज सून एज पॉशिवल आपका यहां पर राइज आंसर हो जाए कोश्मत्री यहां आपको इंडरलाइन सिगमेंट में इंप्रूम्मेंट की जरूरत है तो अपने गिवन ऑप्शन से सब्सक्राइब करें नहीं तो इंडरलाइन सेक्शन है इसमें आपको इंप्रूम्मेंट की जरूरत है तो यहां पर देखें यह पूरा बात हो रहा है पास्ट में यह ऐसे कोश्चन हम लोग ने प्रिभियसली जो है जब एंबी पॉब्लिकेशन के बुक से भी सॉलिशन कर बढ़न अपको ख्रणा भाबर अपको हमारे प्रेलिस्ट सेक्शन में आपको एक प्लेलीस्ट मिलेगा उसमें थ्री लिशन्स अड़ेड हैं जिसमें इंभी पॉब्लिकेशन के जो हैं मेल मेंस के कोश्安 साथ में आको इर विर्पोर टिक्षन में तो जितने में मेंस के कोश्ण से आपको वहां पर दीए कधित्र है तो अशैथ कोले। जरूर की उस में लमें लोग शैर प्रतारी टालीच मीलिट चालीस या 45 आप देखिनग्स में तो सही है मदलब की ek sala के लिए आपको हरे कोशन उसमें बताया गया है ठीक है और वो सारे इंबी पब्लिकेशन से ही बताया गया है तो आप उसे जरूर देख लिजेगा तीनों लेसंस को अब यहां पर देखिए अगर आप सीखेंगे तो यहां पर हम जाएंगे भर्व के सेकंड फॉर्म यानि कि यह पूरा संटेंज जो है यह पास्ट में जाए आई वास सिटिंग वास का यूज कहां पर होता है पास्ट में होता है ठीक है उसके वाज़ा आपका पार्ट है यह भी जो है आपका पास्ट में ही है है यानि कि हैट पलस भर्व का ठोट फॉम यह भी पास्ट में ही है लेक दूसरा पार्ट आपको जो है सिंपल पास्ट यानिकी पास्ट इंडिफिनिट में रखना होगा तो हैड ही जगा जगा जो है आप सिर्फ ही यर्ट का यूज करिए आई वास इडिंग एट सब्सक्राइब अब लोगों ने क्या सिखाय कि चारों सिंटेंस को पढ़ेंगे उसके बाद जो है इसमें से हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट काम बनता है वह बनता है अकि सब्जेक्ट को चूज करना आकिर किसके बारे में बात हो रहा है ठीक है यहां पर फिर से समझते हैं हम लोग प्रिविएसली भी इस चीज को समझते आए आज फिर से समझते हैं जैसे माल लीजे कि लिखा गय ठीक फूल स्टाप हम यह बस आपको एक संटेंस दे रहे हैं आप बस इसे समझेगा इसके बाद है कि ही है तू लेक्स ठीक यह दूसरा संटेंस ही है तो यहां पर देखिए अगर आप इस संटेंस को पढ़ेंगे तो इससे आप समझने के लिए आप क्या पहले करेंगे सब यहां पर हम लोग ने कैसे समझा कि राम के बारें बात हो रहा है कि हम लोग जो है तीनों सेंटेंस जो गिवें था उसे हम लोग ने पढ़ा और उनका अर्थ हम लोगों ने समझा और उसके बाद देखा कि यहां पर बात हुआ वह राम के बारे में तो आपको बस वही करना है यहां पर ठीक है आप चारों सेंटेंस को पढ़िए उसके बाद उसमें से एक सब 20 questions आएंगे और हर एक माक आपके लिए important है तो आप इस पर ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करिए और जितना ज्यादा प्रैक्टिस करिएगा उतना ज्यादा बेतर इसमें होते चले जाएगा ठीक है तो यहां पर आप पढ़ेंगे तो यहां पर बात हो रहा होगा कि बह एसे लोग जो कुछ नहीं कर रहे थे उनके बारे में बात हो रहा है ठीक इवेन दोज हुआ इंप्लोई यानि कि वह जिनके पास नौक रिया मतलब जो इंप्लोई है ओफन कम लेट टू आफिस वह भी जो है ऑफिस लेट आते हैं लीव अरली और पहले चले भी जाते हैं अनलेज दे आर फोस्ट वी पंक्चुल जबकि उन्हें कहा जाता है कि आप जो है समय निश्ट रहें फिर भी वह लेट आते हैं और जल्दी चले भी जाते हैं ठीक देंओं और और वन से ओफिस में और एक वार ओफिस में देर रिषीव फ्रेंट्स एन्ड रेल्ये टिप्स belong तक अईनिटाइम वह जो है क्या करते हैं कि दो बिना अपॉइंटमेंट के उन्हें अपने अफिस में बुला लेते हैं और फिर उनका कॉल भी रेसीब कर ल यानि कि CDBA आपका यहां पर हो गया तो देखिए यहां पर बात वैसे लोगों के बारे में हुआ जो कहीं पर बैठे हुए हैं और वह कुछ नहीं कर रहे हैं ठीक है अब वह व्यक्ति जो हैं जो प्लॉइड हैं वह ऑफिश आते हैं लेकिन आते हैं लेठ से और पहले चले वे आते हैं और पंट्चुल भी नहीं है ठीक है उन्हें कहा जाता है पंट्चव ska और आपका यहां ऑप्षिन भी हो जाएगा हुए को यहां पर समझे और उनका अर्थ निकाल कर और इसके बाद जो है संटेंस को कनेक्ट करिए आते हैं कुश्चन फाइप आपको वन बस अप्शिशन बदाना है having something more than required यान कि कोई ऐसा चीज़ जिसे जरूरत से ज्यादा वहाँ पर आपको दे दिया गया मतलब देखते हैं स्टर प्लास यान कि अतरीक तो राइडांस अब्स से ईसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है ठीक तो आपका जो राइडांसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option इकोश्चन नोबरिशिक्स यहाँ आपको डारेक्ट इंडारेक्ट स्पीच बताना यान कि narration what are you doing to call a puppy जिन दब आस्क्ट यान कि बच्चे ने पूचा यान कि लड़के ने पूचा कि वाट आरी गुइंग तुम इस पपी को क्या इसका नाम देने जा रहे हो ठिक तो यहां पर पूचा जा रहा है कि तुम जो है इसका क्या नाम दोगे तो पूचने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं आस्क का यूज करते हैं तो option अगर आप देखेंगे तो वांडर और टोल्ड को आप eliminate कर सकते हैं क्योंकि आप पूचने का काम हो रहा है तुम क्या नाम दोगे उसका ठिक तो यहां पर जब भी आप देखें कि इस तरह के sense में दिया रहे क्योंकि sentence आपको बहुत सारे form में दे आता है जैसे कि kindly तो आप request का यूज करेंगे ठिक जैसे कि please यूज हो जाएगा तो आप request का यूज करेंगे या फिर आप देखेंगे कि किसी चीज को करने क्लिक क्या जा रहा है तो वहां पर आप order का यूज करेंगे कहीं पर आपको command क यूज करने के लिए करा जाएगा तो इस तरह की जो वोट है तो हमेंसा आपको ध्यान में रखने होते हैं और अगर आपको नारेशन में किसी परकार कर दिक्कत है तो हमाई टेलग्राम चैनल देम इसक्रिप्शन उसका लिंक है आप वहां से जाईए और उसके सर्च आइक अब ऑप्शन डी ऑप्शन और ऑप्शन सी में देखे जेन आज दाब वाई वाट इस ही गोइंग और यहां पर देखिए सीवास गोइंग अब यहां पर देखिए इसका यूज कहां पर होता है प्रेजेंट में होता है और यहां पर जो बात हो रहा है यह जो पार्ट हमार यह पास्ट में है तो इस चीश को देखते हैं अगर यह पास्ट में है तो इस पार्ट को भी हम प्रेजेंट में रखते हैं अगर यह प्रेजेंट में है तो इस पार्ट को भी हम प्रेजेंट में रखते हैं तो चुकि हम यहां देख रहे हैं यह पास्ट में है तो हम इस पार को यहन की इंभर्टेज कोमा के अंदर वला पाज हुँज यह वहां पर हम पाश्ट का यूज करेंगे तो पाश्ट को यूज करने के लिए जो हैं लोग इसका यूज नहीं करते हैं इसलिए आपका यह भी एलिमिने तो राइड आंसर आपका और आपको रूल्स याद हैं करते हैं वो आपके लिए सबसे आदा इंपोर्टेंट है क्योंकि एलिमिनेशन करने से जो है आपको एकदम सियोर्टी हो जाता है कि हां मेरा यही आंसर होगा ठीक है तो उस पीडियाप को आप जरूर पढ़ लिजे आगे है आपको एक पैसे दिया गया और इसे फिल करना है चलिए पढ़ते हैं यहां से आपका शुरू है इन आवे यानि कि इस तरह से एडंड एजुकेशन मूप्मेंट थ्रुञ धर मीडियम ऐस एक फिलेज शुरुकर्ण यानि की एडल्ट एजुकेशन ट रिट माध्यम से जो है एक educational movement को चलाया जा रहा है ठीक in the beginning यानि कि शुरुवात में in the beginning शुरुवात में दो अब यहां पर देखिए विलेज स्कूल्स के बारे में बात हो रहा है तो हमें आप अटमेटिकली विलेजर से यहां पर देखिए यहां पर देखिए अब यहां पर किसके बारे में बात होगा किने मनाए यहां पर बनाएंगे उन विलेजर स्कून कि यहां कि यहां पर यूज करेंगे ठीक तो यह बहुत ही अच्छा पा पा रहे थे from the school ठीक है from the school जो है वो बहुती कुछ अच्छा पाने वाले थे देवेर नौट एट आल सियोर लेकिन वो लोग जो है इतने सुनिश्चित नहीं थे स्योर नहीं थे ठीक है लेकिन वो यह नहीं चाते थे कि उनके जो बच्चे हैं वो अपने घरों को छोड़ कर जाए तो यहां पर एडल्ट एजुकेशन के बारे में बात हो रहा है कि विलेजर्स को मनाना जो है बहुत ही हाट काम था विलेजर्स जो थे इस बारे में सेस्पीसियस थे कि आखिर क्या होगा ठीक है वो बहुत ही मुश्कुल काम हो गया इसलिए कि आखिर वो जो है यह सोच रहे थे कि उनके बच्चे जो है घर को छोड़कर कैसे जाएंगे ठीक कॉश्चन में यहां पर जो है आपको करता होता ना है एंगर एंगर एंफेर सिच्वेशन और बहुत समूंस अन इंड़क्शन मतलब क्या होता है आगमन या फिर प्रस्ताबना इंडिशन यानिकी स्वदेश्टी करन राइड आंसर आपका आपको ऊप्चन है कोशमा 13 या पर आपको इदियम कर्थ होता ना है ब्लाइंड एले इसका मतलब यहोता है इसका मतलब होता है कि बृध्धी होन यानि कि कोई ऐसा स्थी जहां पर आपको कोई भी प्रोग्रेस नहों तो राइद आंसर आपका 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 आपके आप्शन भी हो जाएगा टेकिंग फोर्स्ट अस्टेप आफ्टर संबडीज अप्रोज यानि कि आप जो हैं पहिलाक कदम लेते हैं किसी व्यक्ति दर्जे का ठिक माध्यम भी मध्यम भी होता है शाइनी आने कि चमकदार शॉब्ट यानि के मुलायम तो यह देखिए आपका सिनोनिम हो सकता है लेकिन हमें बताना है यहां पर इंटोनिम आपका है हाड यानिकी सक्त कठोर तो राइद आंसर आपका आपके ऑप्शन दी एक काम से बापस आ रहे थे तो मैं गाजन में क्या कर रहा था तो मैं गाजन में खेल रहा था तो देखिए यहां पर जो है इसका बोध हो रहा है इस संटेंस से कि जब मेरे फादर जो हैं वो आ रहे थे काम से घर पर ठीक है तो मैं क्या कर रहा था मैं जो है यहां पर खेल रह मैं क्या कर रहा था उससे में मैं वहाँ यह यहां पर फॉर्फ करना जो जो है आपका भर्ब का फर्स्ट पर्म इसलिए आप इसे भी यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह पास्ट में यूज़ हुआ है नो इंप्रमेंट ऑप्शन यह आपको इनकरेक्ट को चूज करना है ऑप्शन आपका गारांटी यह देखे वोड़ आपके सामने आगया ऑप आपका खिलाड़ी तो ऑप्शन सी आपका राइड आंसर हो जाएगा अप्शन सी यानि की सुविधार आइड आंसर आपका है आपके ऑप्शन सी कुश्टम सवंटीन यहां को आपको करेक्ट पैसिवास में चेंज करना है दा कमांडर ओर्डर ही सोल्जर टू मूव फोवर इसमस्istent में लोग आपको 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 ऑप्शन में किसी परकार का दिखात है तो आपको मिलेगा एक प्ले लिस्ट एक सद्यस में आपको तो यहां पर आप देखेंगे कि आपका जो सब्जेक्ट बनेगा वो बनेगा इस सोल्डर्स ठीक है उन्हेंने जो है सोल्डर्स को ओडर किया कि आप जो है आगे बढ़ें यानिकि इन्यमिक के कैम पर हमला करें तो यहां पर देखेंगे अगर आप यहां पर डेक्ट करएंगे तो और डिरेक्ट यहां पर उप्शन एक साथ आगए ठीक तो ऑप्शन यहां पर राइद आंसर है कोश्ण वाइडीन यहां पर आपको सिनोनीम यानिके प्रवाच्छी सब्द बताना है एक सीड का एक सीड मतलब होता है अधिक इंप्रूब यानिकि सुधार डिक्लाइन यानिकि प किस चीज़ पर तो स्कूल के बच्चे जो हैं पूरे थ्री स्टेट्स में ठीक है उनके स्टेडी जो रीडिंग है उन पर जो मेरे भाई ने श्टेडी किया है उसे रिकुनाइज किया गया है एक पाइनियर पीस आफ पीस आफ रिसर्च ठीक है तो यहां पर आपका आंपका यांप option A है और बाके options अगर आप देखेंगे तो negligent नगिलिजंट मतलब क्या होता है नगिलिजेंट मतलब होता है निकार निकम्म मतलब क्या होता है या फिर या फिर ऐसा इसदी जहां पर आपको कुछ साबिद करता है फिर इसी घटना इस्थिति जो कुछ साबिद करती है तो option C आपका आपको फिल इन दि ब्लैंक करना है, सुज़नरारिटि मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है अधिपत्य, थेक है, यानि कि आपके उपर किसी का control है, सुज़नरारिटी इस हैविंग पॉलिटिकल कंड्रोल जो है, वो रखता है एक पॉलिटिकल कंड्रोल यानिकी लोग तंत्राब आपका back what यानिके पीछडा dependent यानिकी आश्रित unified यानिकी एक क्रिट तो यहाँ पर जो है कि dependent अस्टेच जो एक होता है उस पर जो है आधिपत्य होता है किसी का political control होता है यानिकी जो दुसरे पासित है उस पर तो लोग सभी लोग जो है अपना जो है हग जताते हैं तो यहाँ पर इसका बिसकली यही आरथ है आपका ओप्शन सी राई डांसर हो जाएगा कुशन 22 यहाँ पर आपको ग्रामेट का लीडर को फाइंड आउट करना है सीथा है नो टेस्ट इन क्लासिकल डांस यहाँ पर करेंगे इसका मतलब क्या हुआ कि सी डेस्ट लाइक क्लासिकल डांस ठीक है तो यहाँ पर जो है जैस्मेंट के बारे में कोई अर्थ तो निकल नहीं रहा है इसलिए जो है एर हो जागा वह जागा आपका ओप्शन ए इन के जगह जो है आप फॉर का यूज करिए टेस्ट इसका मतलब होता है कि नॉट मच लाइक ठीक है तो यहाँ पर जो हो जाएगा आपका राइडांसर वह जाएगा आपका ओप्शन है यान कि उसे जो है क्लासिकल डांस पसंद नहीं है कोशन में 23 यहाँ पर आपको जंबल सेंटेंस दिये गया है तो यह आपके लिए हुंब यहाँ पर देखिए इस पीडिया में आपको इसका आंसर मिल यागा ताकि आप खुद से प्राक्टिस भी कर सकते हैं और इस तरह के पीडियप साप को हमारी टेल्ग्राम चैनल पर मिलेगा आप चाहें तो वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं पहले चैनल को जौइन जरूर कर लिजेगा ठीक है तो लाइक करिए शेर करिए और आगर आप चैनल पर पहले वार विजीट कर रहे हैं अगर आपने कंप्लीट लेशन देख ल